हाय एवरीवन, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना नया चैप्टर SYLLOGISM का। अगर आप पहले कहीं पे पढ़ चुके हो तो बहुत ज़्यादा तरीके से ये चैप्टर आपको ऑलरेडी समझाया गया होगा। बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग तरीके से ये चैप्टर सिखाया जाता है, कम्प्लीटली बोला जाता है फिफ्टी हंड्रेड रूल रट लीजिए, अफर्मेटिव सेंटेंसेस, नेगेटिव सेंटेंसेस, इतना ज़्यादा इस चैप्टर का डर बना दिया गया है और एकदम प्यारा सा चैप्टर है ये। अब ये भी सोचता है कि अब मेरी क्या गलती थी कि मेरे को इतना ज़्यादा जो बोलते हैं ना रटने पे लग गए हम। ऑलरेडी चीज़ें कम है क्या रटने के लिए? इंग्लिश में भी रट रहे हो, MATHS में फॉर्मुलेट रट रहे हो, जी के तो रटना ही रटना है, जी एस रट रहे हैं और हम बैठे अब रीजनिंग रटने। कैसे उस चीज़ का डर बना दिया गया कि अच्छा अब ये चैप्टर मेंस में भी आता है, पहले रीजनिंग प्री में भी थी तब भी रटवा रहे थे, अभी भी रटवा रहे हैं। यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, आपको कोई भी चीज़ रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बेसिक सेशन है ये आपका। और यहाँ पे देखो बहुत से चैप्टर्स हैं, यहाँ पे आपको ऐप पे फोर एक्स तक की स्पीड मिल जाएगी, बट अगर आप मेरी बात माने तो ये वाला जो स्पेशली सेशन होगा ना आपका, जो बेसिक सेशन है, इसे बिल्कुल वन एक्स की स्पीड पे देखोगे, पेशेंस रखोगे क्या एक्चुअली ये चैप्टर आपकी डिमांड करता है। देखो या तो आप यहाँ से सीख जाओगे चीज़ों को, आपने अगर सीरियसली जो यहाँ पे आपको जो बोलते हैं ना, जो जो चीज़ें मैं बता रही हूँ, अगर आपने सच में वो चीज़ें फॉलो कर ली तो इतना हो जाएगा कि आपको डर, डर जो है ना SYLLOGISM का, अरे ये तो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग चैप्टर है, इसे तो कोई नहीं पढ़ा सकता, पढ़ के भी इतना कन्फ्यूजन हो जा, हो जाता है कि हम अटक जाते हैं। क्यों अटक जाते हो भैया? इसीलिए अटक जाते हो क्योंकि रूल्स रटने में लगे हो और बाद में क्या होता है बताओ, रूल्स रटने के बाद चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि पॉसिबिलिटी वाले जो संभावना वाले केस यहाँ बनते हैं वहाँ पे आप फंस जाते हो और क्वेश्चंस इतना सारा रटने के बाद भी फेल हो जाते हो। ठीक है, फेल हो जाते हो इन द सेंस उस क्वेश्चन में, मतलब उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में फेल हो जाते हो। ठीक है, क्या अब अगर आप ये चैप्टर फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, यहाँ से ही पढ़ रहे हो, इससे अच्छी बात कुछ नहीं होगी क्योंकि आपको यहाँ पे कुछ नहीं रटवाया जाने वाला। अगर आप ऑलरेडी कहीं से पढ़ भी चुके हो तो भी कोई बात नहीं, ऑलरेडी आप क्या कर पाओगे, यहाँ पे चीज़ों को कंपेयर कर पाओगे। यहाँ पे हम चीज़ें कैसे सीखेंगे, जैसा मैंने आपको बताया, एकदम चीज़ें यहाँ पे ऐसी समझाई जाएंगी कि आपको कुछ भी नहीं आता, आप कंप्लीट बिगिनर हो, बस स्पीड अप करके नहीं देखना सेशन को, पेशेंस रखना है। और यहाँ पे जो चालीस से पैंतालीस मिनट हैं, यहाँ पे आपका ध्यान होना चाहिए पूरी तरीके से बोर्ड पे। अगर आप बिल्कुल भी जो बोलते हैं ना, ऐसा नहीं कि अब चलो पूरा थक गए अब हम रीजनिंग का ये सेशन देख रहे हैं, ये पर्टिकुलर सेशन एकदम फ्रेश मूड के साथ देखो और वन गो में आपको सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आएंगी। कुछ चीज़ें जो मैं आपको पहले ही बता रही हूँ क्या करना है, कहीं पर अटक जाओ, बैक करो, वापस देखो, जब तक ये सेशन आपको पूरी तरीके से क्लियर ना हो आगे ना बढ़ो। इमेजिनेशन जो भी यहाँ पे क्या डिमांड करता है SYLLOGISM, आपकी लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, इंग्लिश हिंदी आपको आनी चाहिए। अब आपके मतलब फिफ्टी परसेंट ऑफ स्टूडेंट्स बोल देंगे वो तो हमें आती ही है, नहीं समझोगे यहाँ पे अब आप सीख पाओगे कि क्या-क्या गलतियाँ होती हैं। ठीक है, लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। अगली चीज़ क्या होती है, थोड़ा सा धैर्य रखना है, खुद से ये चीज़ बोलनी है कि हमें कुछ भी रटना नहीं है, ये चीज़ आपके अंदर होनी चाहिए। और तीसरी चीज़ इमेजिनेशन यहाँ पे काम करेगी। जो जो चीज़ें आपको जो बोलते हैं ना माइंड में होनी चाहिए, वो आप यहाँ से सीखोगे कि क्या-क्या इमेजिन करना है, क्या-क्या चीज़ें आपको कैसे सीखनी है, वो आप कैसे सीख पाओगे। यहाँ पे अगर आप जो चीज़ें, जो इंस्ट्रक्शंस आपको दिए जा रहे हैं, अगर उन्हें आप फॉलो कर रहे हो तो आपका काम यहाँ से बन जाएगा। बस तैयार रहना है किस चीज़ के लिए कि हमें ये चीज़ सीखनी है। ठीक है, स्टार्ट करें इस सेशन को विदाउट एनी डिले। चलिए स्टार्ट कर देते हैं हम SYLLOGISM को। अगर आपने पूरा सेशन ये देख लिया, मात्र सात सवाल हम इस सेशन में करेंगे, सारे ही टाइप्स हम यहाँ पे कवर कर देंगे आपके। इसके बाद ऑलरेडी 90% ऑफ क्वेश्चंस आपके होने लगेंगे। बाकी जो बोलते हैं 90 तो मैं मिनिमम बता रही हूँ, इसके बाद रेस्ट जो कुछ बोलते हैं ना 4-5% हल्का सा कंफ्यूजन रह भी जाता है, वो आपका अगले सेशन में कवर होने वाला है, जहाँ पे हम सिर्फ लगातार सवालों को करेंगे, हर एक टाइप आपका कवर किया जाएगा। ये सेशन क्या डिमांड करेगा, बस आपकी इस सेशन को प्रॉपर शांति से समझते हुए देख लो और अपने जितने भी डाउट्स हैं उन्हें यहाँ से क्लियर करो। ठीक है, स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहली बात, बेसिक टाइप जो SYLLOGISM के बनते हैं वो होते हैं आपके छः। अब सबसे मेन जो चीज़ है, जो फर्स्ट चीज़ आपके दिमाग में आएगी इस टाइम पे, वो क्या होगी? वो ये होगी, अच्छा हम ये SYLLOGISM पढ़ तो रहे हैं पर ये है क्या? ठीक है, यहाँ पे वो क्या बोलता है, आपको दो, तीन या चार लोगों के बीच में कुछ ना कुछ वो रिश्ता बता देगा। एग्जाम्पल से चीज़ें अच्छे से क्लियर होंगी, बट एक्चुअल में क्या होता है, वो बोल देगा कुछ जो ए है ना, कुछ जो ए है वो हमारे बी है। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ समझनी है, ए और बी की जब वो बात कर रहा है तो ए बी की जगह आप दुनिया की कोई भी चीज़ उठा के रख दो, वो यहाँ पे आ जाएगी। क्योंकि चीज़ें हमें छोटी रखनी है इसलिए हम ए बी सी डी से दिखाते हैं। एग्जाम में क्या करेगा, कुत्ता, बिल्ली, बंदर, इंसान, लड़के, लड़कियाँ, वो बोल देगा सारे लड़के लड़कियाँ हैं। तो आपको यहाँ पे सवाल नहीं उठाना, अरे सारे लड़के कैसे लड़कियाँ हो जाएंगे। यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़, जो सबसे पहली चीज़ है SYLLOGISM की, वो ये है कि एग्जामिनर ने जो बात बोल दी वो होती है आपकी स्टेटमेंट या फिर कथन। क्या दिया जाता है आपको? सबसे पहली चीज़ जो दी जाती है वो होती है आपकी स्टेटमेंट, ठीक है, या फिर आप क्या बोल लीजिए, या फिर आपको दिया जाता है कथन। और कथन और स्टेटमेंट आपको जो भी दिया गया है, जो भी एग्जामिनर ने बोल दिया वो शत प्रतिशत सच है, वो हंड्रेड परसेंट राइट है। उस पर आप एक भी जगह पे क्वेश्चन मार्क नहीं लगा सकते। अगर वो बोल दिया, अगर उसने बोल दिया सारे लड़के लड़कियां हैं तो है, अगर उसने बोल दिया सूरज रात में उगता है तो उगता है, ठीक है, जो भी चीज़ उसने बोली है वो सही है, उस पर आप क्या बोलोगे? आप कुछ नहीं बोलोगे, आप बोलोगे हाँ बिल्कुल आप जो बोल रहे हैं वो बिल्कुल सही है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। That is known as statement, that is called statement, उसे बोलते हैं स्टेटमेंट या फिर कथन। ये बात होगी स्टेटमेंट की। अगली चीज़ क्या देखने को मिलती है आपको सवाल में, हम सवाल की बात करें किस तरीके से आपको क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं। स्टेटमेंट के बाद वो क्या बोलेगा आपको, कंक्लूजन्स। कंक्लूजन्स आप क्या क्या निकाल सकते हो, ठीक है। देखो इस ऑर्डर में कुछ क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं, स्टेटमेंट और कंक्लूजन्स। कंक्लूजन्स मतलब क्या होता है आपका, निष्कर्ष होता है, ठीक है। अब अब बारी आई आपकी। पहले आपने कथन स्टेटमेंट में तो हमने सारी तुम्हारी बात मान ली कि ठीक है आपने जो बोला है वो सही है, पर एक भी जगह आप गलत हुए तो हम उसे गलत बोल देंगे, ठीक है, हम बिल्कुल गुंजाइश नहीं रखेंगे। इसका मतलब क्या है बताओ, स्टेटमेंट आपको जो भी दिया होता है, कथन आपको जो भी दिया जाता है, आपका कंक्लूजन जो निष्कर्ष होता है वो आपसे बोलता है कि बताओ क्या ये चीज़ सही है, क्या ये कंक्लूजन सही है, क्या ये निष्कर्ष सही है। तो एक भी जगह अगर वो गलत हो सकता है, कॉन्ट्रडिक्ट हो सकता है, तो उसे कॉन्ट्रडिक्ट करना है, समझे। ये चीज़ आपको समझनी है कि जितना दिया है सिर्फ उतना बनाते हैं हम। कैसे बनाते हैं, अब यहाँ पे हम चीज़ें कैसे सीखेंगे, वेन डायग्राम के थ्रू। वेन डायग्राम क्यों लेते हैं, कैसे दिखाते हैं। अगर मैंने बोला कुछ ए हमारे बी हैं तो ये हो गए आपके ए, कुछ हैं ये हो गया आपका बी, तो ये कुछ वाला पार्ट है जो कि आपका बी है। अब कुछ लोगों के दिमाग में ये आ सकता है कि अरे हम सर्कल ही क्यों दिखा रहे हैं, हम तो स्क्वायर दिखाएंगे। भैया बिल्कुल स्क्वायर दिखा लीजिए आप, तो भी आपकी बात में कोई अंतर नहीं आएगा, पर हम सर्कल क्यों दिखाते हैं, क्योंकि ये चीज़ें आपकी बनानी बहुत ईजी होती हैं और यहाँ पे हम बिल्कुल इसके थ्रू जाएंगे, ठीक है। बाकी चीज़ों को कॉम्प्लिकेट ना करना पड़े इसलिए हम जो बोलते हैं स्क्वायर दिखा लो, ट्रायंगल दिखा लो, अगेन कुछ भी दिखा लो, आंसर सेम ही आने वाला है। एग्जामिनर आपकी आंसर शीट जाके नहीं चेक करने वाला, ठीक है। ये होता है किसी चीज़ को दर्शाने का तरीका, दिखाने का तरीका। ये बात आपको क्लियर है। स्टेटमेंट आपको दिया गया होता है, कथन आपको दिया गया होता है, कंक्लूजन या फिर निष्कर्ष। हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि अगर गलत हो सकता है तो हम गलत करेंगे। अब हम जो बोलते हैं ना, एक भी गुंजाइश मिली तो हमें उसे गलत करना है, बस इतना सा डिमांड करता है ये चैप्टर। स्टार्ट करेंगे इसे विदाउट एनी डिले। अब आ जाओगे आप अपनी पहली चीज़ पे। अगर हम बेसिक टाइप की बात करें, जो बेसिक टाइप आपको यहाँ पे समझने हैं वो होते हैं ये छः टाइप, और इसी में वो आपको घुमाता फिराता रहता है, लैंग्वेज थोड़ी थोड़ी बदल के।
अब क्या करेंगे इस सेशन में हम एक एक टाइप को बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे और हर एक टाइप के एक बेसिक एग्जाम्पल हम साथ में करते जाएंगे ताकि चीज़ें आपके साथ में दिमाग में बैठती जाएं। अगर आपके दिमाग में एक भी चीज़ उस टाइम पे ना बैठ पाए, बैक करो, वापस देखो और अगेन क्या करो, फिर ही आगे बढ़ो। ठीक है, चलो स्टार्ट करेंगे। पहला टाइप आपका क्या होता है? पहला टाइप है आपका सम ए आर बी। कुछ ए हमारे बी है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बोला, इस ए और बी को हमने ए और बी इसलिए लिखा है क्योंकि वो बस खाली एक एक अल्फ़ाबेट है आपके। ठीक है, इस ए और बी की जगह आप दुनिया की कोई भी चीज़ रख लो तो भी आपका जो वेन डायग्राम बनेगा, जो सिचुएशन बनेगी, वो यही बनेगी। और एग्जाम में अगर वो ए और बी की जगह कुछ भी बदल दे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, बस हमें क्या ध्यान रखना है, सम वाला जब केस होता है तब क्या होता है। अब सबसे पहली चीज़, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि लैंग्वेज में हम अटक जाते हैं। ठीक है, सम मतलब होता है कुछ, कुछ का मतलब क्या है, कुछ ए आपके बी है, वो कुछ कितने हैं हमें नहीं पता। सम मतलब कुछ, कुछ एक परसेंट भी हो सकता है, दो परसेंट भी हो सकता है, नाइन्टी नाइन परसेंट भी हो सकता है और हंड्रेड परसेंट भी हो सकता है। सारी बातों पे आप यहाँ पे ध्यान करोगे, उसके बाद अगर कुछ चीज़ें आप नोट्स बना रहे हो तो साथ में बनाते जाओगे, ठीक है, ताकि आपको बाद में कंफ्यूजन ना हो। सम मतलब क्या होता है, ज़ीरो परसेंट से लेके आप, सॉरी वन परसेंट से लेके, या फिर आप बोलो ज़ीरो परसेंट नहीं, देखो ज़ीरो परसेंट नहीं, zero point zero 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 one percent भी अगर जाओ आप, ठीक है, मतलब आपको सिर्फ कितना करना है, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो मतलब ज़ीरो से ज़्यादा, वन परसेंट से लेके हंड्रेड परसेंट तक की कोई भी वैल्यू। ठीक है, अब कुछ ए हमारे बी है, कुछ को वो अब किस तरीके से देता है, सम की जगह। अब ये जो सम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इस सम की जगह आपको ये इनमें से कोई भी वर्ड दे सकता है और इन सब का मतलब सम ही होता है। पर जब लैंग्वेज बदल देता है ना वो, तो थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है कि अरे सम, सम में तो डायरेक्ट हो गया, अच्छा सम तो हमने पढ़ा है, कुछ ए हमारे बी है, कुछ की जगह वो आपको कभी क्या दे देगा, मैनी, बहुत ए बी है। यही तो हमने सीखा, बहुत मतलब कितने हो सकते हैं, वन परसेंट से जाके कितने भी, नाइन्टी नाइन परसेंट, ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड परसेंट, कंप्लीटली पूरा ऑल। ठीक है, तो यही तो वो बोल रहा है, सम की जगह कभी दे देगा आपको मैनी, अनेक, फ्यू, फ्यू का मतलब क्या होता है, कुछ। ठीक है, फ्यू और ओनली अ फ्यू में अंतर होता है। फ्यू मतलब होता है कुछ और ओनली अ फ्यू हम आगे भी देखेंगे। ओनली अ फ्यू का मतलब क्या होता है, कुछ ही ए हमारे भी हैं, ओनली अ फ्यू कुछ ही ए हमारे भी हैं। तो ये चीज़ भी देखोगे, फ्यू, अ फ्यू और ओनली अ फ्यू में अंतर होता है। एग्जाम्पल्स के थ्रू इवन देखो, अगला सेशन जो आपको रहेगा एक भी डाउट आपका नहीं रहने वाला, डरने वाली बात नहीं है। पर लैंग्वेज यहाँ से समझोगे, मैनी, फ्यू, मोस्ट ऑफ मतलब ज़्यादातर, most of A R B, ठीक है। वापस एग्जैक्ट नहीं बताया ना, मोस्ट ऑफ भी मतलब होता है आपका some, more, a little, at least. अब वो एटलीस्ट दे दे तो सोचेंगे कि अरे एटलीस्ट मतलब क्या होता है, कम से कम कुछ ए भी है। अब वन परसेंट भी है तो कम से कम ही हुआ ना। तो ये चीज़ समझनी है। लैंग्वेज में बस वो आपको यहाँ पे घुमाता है, at least, at most, must, इन सब का ही मतलब आपका सम है। क्लियर है ये बात? एक बार वापस देख लोगे इस चीज़ को। ये बात हो गई हमारी लैंग्वेज की कि किस तरीके से चीज़ें आपको दी जाती हैं, ठीक है। अब अगर वो आपको बोलता है कुछ ए हमारे बी है, आपको हमेशा क्या चीज़ याद रखनी है, हम कैसे दिखाएंगे, वेन डायग्राम से चीज़ों को दिखाएंगे। दूसरी बात आपको क्या याद रखनी है, जब वो जितना बोल रहा है ना एग्जैक्ट उतना ही बनाना है, उससे ज़्यादा कुछ भी हम नहीं बनाएंगे, ठीक है। हमें जितना बोला एग्जैक्ट उतना। सीखोगे इस चीज़ को यहाँ से कैसे, उसने बोला कुछ ए आपके बी है, अगर ये है आपका ए, कलर चेंज कर लेते हैं क्योंकि अदरवाइज सारा आपका येलो येलो दिखाई देगा आपको, ठीक है। अगर उसने बोला ये है आपका ए, ये है आपका बी, तो कुछ ए हमारे बी हैं, कितने हैं हमें नहीं पता, ये देखो, तो ये हो गया वो कुछ वाला पार्ट। जो सम वो बोल रहा है कुछ ए जो आपके बी हैं वो ये हैं जो इन दोनों में आपका कॉमन है। समझ पाए इस चीज़ को? हमेशा जब सम का केस आता है तो हमें बनाना यही है, हमारा जो बेसिक डायग्राम है वो यही होता है। क्यों? अब देखो चाहे इसे ऐसे बना लो, चाहे अब आप बोलोगे क्या एग्जैक्ट इतना ही परसेंटेज दिखना चाहिए, नहीं, ये भी बनाओगे तो ये भी सम ही है, कुछ ए हमारे बी है, ये कॉमन पार्ट है, हमें परसेंटेज तो दे नहीं रखा ना उसने। इवन परसेंटेज अगर वो 99% भी दे दे तो ठीक है ना, कुछ हमारे वो हैं जो 1% है वो नहीं है। क्लियर? समझ पाए? बिल्कुल क्लियर है ये बात। तो इस तरीके से हम यहाँ पे दिखाते हैं। देखो एग्जैक्टली हम यहाँ पे चीज़ें ऐसे जाएंगे जैसे आपको कुछ भी नहीं आता। कुछ स्टूडेंट्स हैं जो ऑलरेडी चीज़ों को सीख चुके हैं, उन्हें ये थोड़ा सा सेशन ऐसा लग सकता है कि अरे इतना आराम आराम से। देखो जब हम चीज़ें सीख जाते हैं ना, हम डेफिनेटली एकदम स्पीड में जाते हैं, बट ये बेसिक सेशन बिल्कुल ही आपका उसी तरीके से समझाया जाएगा कि आपको चीज़ें समझ में आ जाए, जिसे कुछ भी नहीं आता वो भी यहाँ से सब कुछ सीख पाएँ, ठीक है। तो ये हो गई आपकी कुछ की बात। अब देखो कंक्लूजन और पॉसिबिलिटी में अंतर क्या होता है। कंक्लूजन मतलब होता है निष्कर्ष। निष्कर्ष मतलब क्या होता है, जो बात आपकी शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट सही है वो होता है आपका कंक्लूजन। पॉसिबिलिटी होती है आपकी संभावना कि क्या ये चीज़ हो सकती है। अब वो उसने जितना हमें दिया है हम उतना ही बनाएंगे, पर क्या संभावना हो सकती है उसे बोलते हैं पॉसिबिलिटी। इसे भी बहुत अच्छे से हम यहाँ पे सीखेंगे। तो ये बात हो गई सम ए आर बी। अब अगर वो आपसे बोले निष्कर्ष में आपके पास ये डायग्राम है, हमें पता है कि ये चीज़ है, उसने आपसे बोला सम ए आर बी।
उसने आपको दिया क्या था, हमें स्टेटमेंट में ही दिया था कुछ ए हमारे बी है, नीचे उसने बोला सम ए आर बी, कुछ ए हमारे बी है। अरे ये तो हमें ऊपर ही दे रखा है, बिल्कुल कुछ ए तो हमारे बी है ही। क्लियर है ये बात? तो ये कंक्लूजन आपका बिल्कुल सही है। ये चीज़ आपको दी होगी तो आप बिल्कुल बोल दोगे कि हाँ ऊपर ही तो दे रखा है, तो ये तो निष्कर्ष हमारा है ही। दूसरी चीज़ अगर वो बोल दे कुछ बी आपके ए हैं, अब मुझे एक बात बताओ, बी का ये पार्ट ए में है तो जब कुछ ए हमारे बी है तो यहाँ पे भी ध्यान से आपने देखा अगर कुछ ए बी है तो ये बी वाला पार्ट भी तो आ रहा है, यही तो है आपका बी, यही बी तो गया जो ए में गया, इसलिए कुछ बी तो ए होंगे ही। तो ये बात भी आपकी बिल्कुल सही हो गई। अब आएंगे हम संभावना पे, पॉसिबिलिटी पे। मुझे एक बात बताओ, हमने पहले ऊपर ही क्या देखा, हमने सबसे पहले ऊपर क्या देखा, सम का मतलब क्या होता है, हमें परसेंटेज नहीं पता। उसने बोला कुछ ए आपके बी है। अब संभावना, अगर वो बोले संभावना है क्या ऐसी, अगर वो डायरेक्ट बोलता है ऑल ए आर बी, सारे ए आपके बी हैं, ये आपको पॉसिबिलिटी में नहीं दिया गया होता, ये आपको कंक्लूजन में दिया गया होता, तो आप बोलते हैं अरे भैया कैसे आपके सारे ए बी हैं, हमें तो दिख रहा है ना कुछ ऐसा ए ज़रूर है जो कि हमारा बी नहीं है। ठीक है, अगर ये आपको कंक्लूजन में दे तो ये बात गलत है, निष्कर्ष में दे तो ये बात गलत है। पर मुझे एक बात बताओ, अगर उसने बोला कुछ ए आपके बी हैं, ये है आपका ए, उसके बाद आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये है आपका बी, ये कौन सा केस हो गया अब आपका? अब हम आ रहे हैं अपने पॉसिबिलिटी वाली साइड पे, संभावना वाली साइड पे। पॉसिबिलिटी में हम क्या देख पा रहे हैं, पहला केस हमारा, अगर आपके सारे ए बी के अंदर चले गए तो बताओ क्या कुछ, अगेन हमें देखना क्या है, सम ए आर बी, कुछ ए हमारे बी हैं, ये चीज़ सही है या नहीं? बिल्कुल, ये कुछ ए आपके बी हैं तो अगर आपको, अगर मैं बोल दूं कि टेबल पे आपके सौ आम रखे हैं, ठीक है, टेबल पे सौ आम रखे हैं, सौ के सौ हरे हैं, तो कुछ तो होंगे ही ना। आपने उठा लिया, आपने बोला कुछ आम हमारे हरे हैं, बिल्कुल हैं, जब सारे हैं तो कुछ तो है ही। तो यही चीज़ आपको फर्स्ट में क्या दिखाई दी, फर्स्ट में हमें दिखाई दिया बिल्कुल क्लियरली कि अगर सारे ए बी के अंदर भी चले जाएं तो भी हम क्या बोलेंगे, कुछ ए हमारे बी हैं। हंड्रेड परसेंट तक की बात हुई थी स्टार्टिंग में ही, वन परसेंट से लेके इवन ज़ीरो के बाद plus point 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 zero one percent भी करो, वहाँ से भी जाओ और आप हंड्रेड परसेंट तक चले जाओ तो सम होता है। सम मतलब ऑल होता है। समझ पाए क्यों होता है, ये चीज़ हमारी यहाँ पे क्लियर हो गई पहली चीज़। सेम अगर आपने किया इसका जस्ट उल्टा, ये हो गई पहली बात। अगर सेम हमने क्या किया, सारे बी को ले जाएं हम ए के अंदर, सारे बी को अगर हम ए के अंदर ले जाएं तो भी बताओ ये चीज़ जो आपकी सम वाली है ये फॉलो होगी या नहीं। तब भी आप क्या बोलोगे, सारे बी आ गए अंदर की ए की अंदर, हमें बोलना है कुछ ए हमारे बी हैं। बिल्कुल ये जो कुछ ए हैं, जो बी पूरा आ गया इसके अंदर, कुछ ए आपके बी हैं, ये वाला पार्ट है वो, और ये वाला जो पार्ट आपका बचा है वो कौन सा है, ये वाला पार्ट जो आपका बाकी बचा है वो है जो ए आपके बी नहीं है। समझ पाए मेरी बात को? दूसरी कंडीशन भी कैसे सेटिस्फाई होगी ये समझ लो एक बार, इसके बाद कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और अगर हल्का सा लग रहा है ना कि अरे ये चीज़ कैसे बन रही है, पेन पेपर लेके बैठो, खुद ड्रॉ करो इस चीज़ को, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो इसे बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। अब आप सोचो कि अरे ये वाले टाइप में तो हमें कंफ्यूजन नहीं है, ये तो हम रूल से भी कर लेते हैं, आगे वाले देख लेंगे। नहीं, पूरा चैप्टर हम ऐसे ख़त्म करेंगे कि हमें एक चीज़ नहीं रटनी है, बस समझना है, इमेजिनेशन पे काम करो, ठीक है। उसके बाद अगर एक बार ये चैप्टर क्लियर हो गया, सोते उठते भी अगर बोल दिया ना इसका वेन डायग्राम बना दो तो आप बना दो, ठीक है। अब देखो तीसरा केस क्या होता है यहाँ पे। तीसरा अगर मैं बोल दूं कि ए बराबर है बी के, मतलब क्या हुआ, ये दोनों अगर बिल्कुल आपके बराबर हैं, यहाँ पे आएंगे हम अपने पॉसिबिलिटी के थर्ड केस पे। अगर हम आ जाएं अपने पॉसिबिलिटी के थर्ड केस पे तो बताओ क्या देख पा रहे हो, ये था आपका सेकंड केस, ये है आपका थर्ड केस। अगर ए और बी बिल्कुल बराबर हैं आपके, ए बराबर है बी के, ये चीज़ भी क्या हुई, कुछ ए आपके बी होंगे। एकदम जब दोनों चीज़ें बराबर हैं तो वो एक के अंदर ही एक तो आ जाएंगे, ठीक है। अगर मैं एक को दूसरे के अंदर रखूं और वो दोनों एकदम ही बराबर हैं तो वो कम्प्लीटली क्या कर लेंगे, खुद को कोइंसाइड कर लेंगे, ठीक है। बिल्कुल अगर एक सर्कल के ऊपर आप दूसरा सर्कल रख दो और उनका रेडियस एकदम सेम है या फिर डायामीटर बिल्कुल सेम है वो उनका, या फिर आप बोलो देखो लेंथ, बाकी चीज़ों को ले लो, कोई भी चीज़ जिसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट सेम है, एक के ऊपर एक उसे रख दोगे तो वो पूरी तरीके से एक के ऊपर एक आ जाएंगे ना। तो अगर दोनों चीज़ें बराबर हैं तब भी तो कुछ ए हमारे बी होंगे, ठीक है। संभावना समझ पाए तो यहाँ पे जो तीनों पॉसिबिलिटी हैं ये सही हो जाती हैं जब वो पॉसिबिलिटी की तरफ से पूछे। अगर वो पूछे संभावना है क्या, तो आप बोलोगे बिल्कुल संभावना है, अगर दोनों चीज़ें बराबर हैं तो भी आपके कुछ ए बी होंगे ही। क्लियर है ये बात, यहाँ तक क्लियर है। ये तीन पॉसिबिलिटी बनती हैं। पॉज करो, ऊपर देखो, डायग्राम बनाओ, पॉसिबिलिटीज़ को खुद चेक करो और अब आओगे अगले टाइप पे, ठीक है। जब तक आपकी चीज़ें क्लियर नहीं है अगले टाइप पे आपको नहीं आना। अगर ये चीज़ क्लियर है फटाफट से बताओगे इस क्वेश्चन का आंसर कैसे बताओगे, कहाँ से स्टार्ट करेंगे। स्टेटमेंट यहाँ पे आपको हिंदी में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे इंग्लिश में दिखाई दे रहा है। ऑप्शंस में देखो, ऐसे नहीं कहोगे कि मैम ये हिंदी में नहीं है। क्या दिया है, only conclusion three and four follow, सिर्फ आपका जो आपका क्या है, सिर्फ आपका जो निष्कर्ष है तीन और चार सही है, सिर्फ आपका निष्कर्ष एक और तीन सही है, कोई भी निष्कर्ष सही नहीं है, और only conclusion two and four follows, two और फोर्थ कंक्लूजन आपका सही है। ठीक है, चलो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट देखेंगे। सम की फॉर्म में दिख रहा है, सम कूलर्स आर मिक्सर्स। कैसे बनाओगे? कुछ कूलर आपके, एक और बात एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जब भी आप इन चीज़ों को बनाते हो, वेन डायग्राम को बनाते हो, हमेशा क्या करोगे, जो भी आपको वर्ड दिया गया है उसका सिर्फ पहला अल्फ़ाबेट लिखोगे, क्योंकि हमें अपना टाइम बचाना है। हम पूरा पूरा अल्फ़ाबेट कभी नहीं लिखेंगे। पूरा अल्फ़ाबेट हम कब लिखते हैं, सॉरी पूरा वर्ड हम कब लिखते हैं, पूरा वर्ड हम तब लिखेंगे जब आपके जो पहले अल्फ़ाबेट हैं वो रिपीट हो जाएंगे। जहाँ वो कंफ्यूजिंग सिचुएशन क्रिएट करेगा वहाँ पे आप डेफिनेटली लिखोगे, ताकि खुद को कंफ्यूज ना करें। बट यहाँ सी और एम दिख रहा है ना, तो पता है सिर्फ सी और एम लिखोगे तो काम चल जाएगा। ठीक है, और आप ऑप्शन में भी चीज़ें उसी तरीके से चेक करोगे। क्या देख पा रहे हो, उसने बोला है सम कूलर्स आर मिक्सर्स, कुछ जो कूलर्स हैं ये हमारे मिक्सर्स हैं, ऐसे ही बनाओगे। ये हैं कुछ कूलर्स जो आपके मिक्सर हैं। आगे जाएंगे, सम मिक्सर आर सीजर, कुछ जो मिक्सर हैं वो आपके सीजर हैं, यहाँ पे आएगा एस आपका, ये है जो एम और एस में कॉमन है। सम सीजर्स आर नाइफ, अब वापस कुछ जो सीजर्स हैं वो हैं आपके नाइफ। अब इस पर्टिकुलर सवाल पे आने से पहले मुझे एक बात बताओ, इस चीज़ को हमने कैसे बनाया? इसको बनाया हमने सबसे सेफ तरीके से। ठीक है, मतलब हमें पता है, अच्छा कुछ सी हमारे एम है, कुछ एम हमारे एस है, कुछ एस हमारे के हैं। बिना सोचे, अभी हम पहले ऑप्शंस पे नहीं आते कि उसने हमसे पूछा क्या है, मुझे आप बताओ अभी हमने जितनी चीज़ें सीखी, अगर वो बोले आपको कुछ सी आपके के हैं, आप क्या बोलोगी जल्दी से? आप बोलोगी नहीं। हमें क्या करना है, कॉन्ट्रडिक्ट करना है हमेशा, गलत साबित करना है हमेशा जब बात आती है आपकी निष्कर्ष की। ठीक है, अगर वो बोले आपको कुछ सी आपके के हैं, आप बिल्कुल बोलोगे अरे बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, ठीक है, नहीं है। अगर वो आपको बोल दे कोई सी आपका के नहीं है, एक भी सी आपका के नहीं है, तो बताओ क्या बोलोगे आप? तो भी उस चीज़ को गलत करोगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है उसने आपको कहीं बताया नहीं है कि है या नहीं, संभावना बिल्कुल है। ये चीज़ हमने सीखी थी पीछे ही। ये जो डायग्राम है आपका, ये आपका ऐसे भी बन सकता है कि के आपका ऐसे कुछ गया हो। तो हमेशा उस चीज़ को गलत साबित करने की कोशिश करनी है। अब ये गलत साबित कैसे होता है ये चीज़ समझो। आपको जब तक उसने क्लियरली बोला नहीं, जब तक उसने आपको बोला नहीं एक भी सी आपका के नहीं है, एक भी एम आपका के नहीं है, तो आपके दिमाग में हमेशा ये चीज़ रहनी चाहिए कि वो हो भी सकता है, हम बना सकते हैं उस चीज़ को। उसने क्लियरली आपको जब तक नहीं बोला ये चीज़ नहीं हो सकती, तब तक वो चीज़ आपकी गलत नहीं होगी।
क्लियर है ये बात? तो जब तक जो चीज़ आपको नहीं बोली जाएगी उसे आप नहीं बनाओगे, जो चीज़ आपको कॉन्ट्रडिक्ट आप कर सकते हो उसे आपको डेफिनेटली करना है, उसे आपको गलत साबित करना है, ठीक है। ये बात हो गई हमारी बनाने की। अब हम देखेंगे कि उसने आपसे पूछा क्या है, ठीक है। आएंगे हम, क्या पूछा है हमसे। उसने बोला है सम नाइव्स आर मिक्सर्स, कुछ जो नाइव्स हैं आपके वो आपके मिक्सर हैं। बिल्कुल नहीं है, हमें क्लियरली कुछ बोला है क्या उसने? बिल्कुल नहीं बोला, हो गई ये चीज़ गलत। अगर वो आपसे बोलता कोई नाइफ आपका मिक्सर नहीं है तो वो भी गलत होता। ये बात समझोगे। इधर और हम आगे सीखने वाले हैं, बट अभी हम पर्टिकुलरली क्वेश्चन पे स्टिक करेंगे। अभी हमें पहले अपना ये कंसेप्ट क्लियर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे उसने बोला कुछ नाइफ्स आपके, सम नाइफ्स आर मिक्सर्स, बिल्कुल नहीं है। सम सीजर आर कूलर, कुछ जो सीजर हैं वो आपके कूलर हैं। क्या इनके बीच में कोई रिश्ता बताया है? बिल्कुल नहीं बताया, तो नहीं होगा। नेक्स्ट पे आए, सम नाइफ्स आर कूलर, कुछ जो नाइफ्स हैं वो आपके क्या हैं? अब बोल रहा है कुछ नाइफ्स आपके कूलर हो सकते हैं। देखो संभावना है, अगर वो बोलता some knives are cooler is a possibility, ये संभावना है, तो ये बात बिल्कुल सही हो जाती है, ठीक है, क्योंकि उसने मना नहीं किया, उसने आपको ऊपर ये नहीं बोला कि हो ही नहीं सकते, ठीक है। अगली चीज़ पे आए, no knife is a mixer. अब उसने क्या बोल दिया, एक भी नाइफ, एक भी नाइफ आपका मिक्सर नहीं है, यही हमने बोला था। ऊपर कहीं भी बोला है क्या उसने कि एक भी नाइफ हमारा मिक्सर नहीं है? बिल्कुल ये चीज़ क्या हो गई, गलत हो गई, हो सकती है, बिल्कुल ये चीज़ हमारी पॉसिबल है, इसीलिए ये चीज़ भी हो गई गलत। बताओ क्लियर है या नहीं ये चीज़? नहीं है तो वापस देखो पिछली स्लाइड को जहाँ पे चीज़ें समझाई गई हैं, इनमें से एक भी कथन आपका सही नहीं है, none follows, C is the right answer. Clear है? बढ़े अगले सवाल की तरफ। क्यों ये चीज़ें गलत हुई? क्योंकि उसने आपको क्लियरली बोला नहीं था कि नहीं हो सकता। आप उसे दूसरी तरीके से बनाओगे वेन डायग्राम को तो भी वो चीज़ें आपकी सेटिस्फाई होंगी। कैंसिल कैसे करते हैं? कैंसिल सिर्फ करने का तरीका इतना है, जो चीज़ आपको क्लियरली मना नहीं की गई और वो दे देगा आपके कंक्लूजन में, निष्कर्ष में, तो वो चीज़ गलत होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये चीज़ें आपकी स्टेप बाय स्टेप और क्लियर होने वाली हैं, बट मेरा कहना आपको यही रहेगा हर एक स्लाइड को एकदम क्लियर करते करते ही आप आगे बढ़ें, ठीक है। अब देखो नो ए आर बी, अब इसका मतलब क्या है, उसने बोल दिया आपको एक भी ए आपका बी नहीं है, यही तो मतलब है। नो ए आर बी कैसे बनेगा, एक भी ए आपका बी नहीं है, क्लियरली बोल दिया एक भी बी, एक भी ए आपका बी की तरफ नहीं जा सकता। अगर एक भी ए आपका बी नहीं है तो एक भी बी भी आपका ए नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक भी बी का पार्ट अगर यहाँ पे आ जाता है, ए में आ जाएगा, तो ये कुछ ए तो आपके बी हो जाएंगे ना, तो इसका क्लियरली मतलब सिर्फ इतना सा होता है, नो ए आर बी, मतलब एक भी ए अगर बी नहीं है तो एक भी बी भी आपका ए नहीं होगा। सबसे पहली बात यही है, कंक्लूजन डायरेक्टली यही होते हैं, नो ए आर बी, एक भी ए बी नहीं है, ये डायरेक्ट आपका कंक्लूजन है, निष्कर्ष है, जो कि चीज़ आपको दे रखी है ऊपर। और सेम इसका उल्टा भी सही होगा कि एक भी बी भी आपका ए के पास नहीं आ सकता। ठीक है, ये बात हो गई इस सेकेंड केस को देखते हुए। पर क्या याद रखना है आपको, अगर ए के साथ एक और इंसान बैठ जाए यहाँ पे सी, ठीक है, अगर ए के साथ एक और इंसान बैठ जाए सी, तो आपको ये याद रखना है कि सी, अगर अब आप यहाँ पे बोल सकते हो क्या कंक्लूजन में, एक भी सी भी आपका बी नहीं होगा। अगर वो यहाँ निष्कर्ष में दे दे नो सी आर ए, एक भी सी आपका बी नहीं होगा, तो वो बात हो जाएगी आपकी गलत। क्यों गलत हो जाएगी बताओ? इसलिए गलत हो जाएगी कि सिर्फ जो पार्ट आपका सी का ए के साथ है, ये जो सी और ए का ये वाला पार्ट जो कॉमन है, ये तो बिल्कुल बी नहीं हो सकता, क्योंकि हमें पता है ए का एक भी हिस्सा बी में नहीं जाएगा। तो जो आपका सी और ए में कॉमन होगा वो तो बिल्कुल नहीं जा सकता, पर हमें पता है ये जो बाकी का हिस्सा है ना सी का, ये कहीं भी जा सकता है, इस पर कोई रोक टोक नहीं है। ए से बाहर जितना भी पार्ट है वो कहीं भी घूमे फिरे उसकी मर्ज़ी, ठीक है, वहाँ पे उसकी मर्ज़ी, आप उस पर कोई रोक टोक नहीं करेंगे। बात सिर्फ इतनी है, सिर्फ ए के अंदर कितने भी आप यहाँ बना दो C D E F G, जो ए के अंदर आएंगे बस वो बी तक नहीं जा सकते, बाकी पार्ट बी का कहीं भी घूम सकता है और उनका भी कहीं भी घूम सकता है। क्लियर है ये बात? बिल्कुल क्लियर है ये बात। बढ़े अगले सवाल की तरफ। चलो अगले सवाल की तरफ, क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हर एक क्वेश्चन का एक एक टाइप लेके साथ में चल रहे हैं। सेकंड टाइप हमने यहाँ पे देखा, आएंगे अपने सेकंड टाइप पे। स्टेटमेंट में या फिर कथन में आपको क्या दे रखा है, ऑल कीज आर लॉक, सारे ही की आपके क्या हैं, लॉक हैं, ये उसने क्लियरली बता दिया। अब ये बनाते बनाते आपके दिमाग में क्या रहेगा, ऑल के केस में मुझे बताओ क्या रहना चाहिए। सारे ही पीछे हमने देखा कंक्लूजन में, निष्कर्ष में जब सम की बात होती है तो क्या होता है, वो चीज़ें बराबर भी हो सकती हैं। तो जब वो बोलता है ना ऑल कीज आर लॉक, तो हम बनाते उसको ऐसे हैं, पर एक संभावना आपके दिमाग में ये भी रहनी चाहिए कि की और लॉक बराबर भी हो सकते हैं। ठीक है, दोनों चीज़ें बिल्कुल आपकी बराबर हो सकती हैं। क्लियर? तब भी क्या होगा, अगर मुझे एक बात बताओ, ये की है और लॉक है, अगर ये दोनों चीज़ें बराबर हैं, आपकी की और लॉक एकदम बराबर हैं, तो भी तो सारे की लॉक ही हैं, सारे की लॉक के अंदर ही आ रहे हैं। ये जो छोटी छोटी बातें आपको सवालों के साथ बताई जा रही हैं वो बहुत ही ज़रूरी हैं। क्लियर है? दोनों चीज़ें बराबर होंगी तो डेफिनेटली तो भी वो एक के अंदर एक ही आएंगी। ठीक है, अब चलो अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्या बोला उसने आपको, अब उसने आपको दे रखा है, बिल्कुल, अब उसने आपको दे रखा है पहले के बाद दूसरा, नो डोर is lock. उसने नो वाला टाइप ही तो हमने देखा था यहाँ पे, तो उसने बोल दिया एक भी डोर लॉक बाहर है ना, एक भी डोर आपका लॉक नहीं है, ये दे दिया। हमने ये चीज़ सीखी, हम सिर्फ पहला अल्फ़ाबेट लिखेंगे जब तक रिपीट नहीं होगा, रिपीट होने लगेगा तो उसे पूरा लिखेंगे, ठीक है। ये बात हो गई आपकी। कंक्लूजन में या फिर निष्कर्ष में क्या दे रखा है उसने, some lock are door doors, sorry, कुछ जो लॉक हैं वो आपके क्या हैं, कुछ जो लॉक्स हैं वो आपके डोर हैं। मुझे एक बात बताओ, एक भी लॉक डोर नहीं है तो एक भी डोर भी तो लॉक नहीं होगा, ये बात हो गई गलत, एक भी नहीं होगा, क्लियरली बोला है, ठीक है। सेकंड पे आए, सम लॉक are की। अब उसने बोला कुछ जो लॉक है की के वो है की, बिल्कुल सारे की अंदर आ रहे हैं तो ये वाला पार्ट तो लॉक का है ही जो कि उसका की है, तो बिल्कुल जो कुछ लॉक हैं वो आपके की हैं। क्लियर है। अगले टाइप पे आए, नो की इज़ अ डोर, ठीक है, एक भी की डोर नहीं होगा। मुझे एक बात बताओ, लॉक के अंदर ही तो सारे की आ रहे हैं, जब एक भी लॉक डो बाहर वाला हिस्सा ही नहीं है तो उसके अंदर कोई चीज़ होगी वो तो हो ही नहीं सकती, तो बिल्कुल एक भी की तो होगा ही नहीं आपका डोर, ये बात भी हो गई बिल्कुल सही। पर इसका एग्जैक्ट उल्टा अगर आपको दिया होता, ठीक है, ये तो बात हो गई इस पर्टिकुलर केस की, पर आपको अगर वो बोल देता यहाँ पे आपका की होता अगर बाहर, ठीक है, अगर की होता आपका बाहर, लॉक होता आपका अंदर, और वो बोलता एक भी लॉक आपका डोर नहीं है, ये दूसरा एक सवाल है जो कि आपको साथ साथ में, क्योंकि आप चीज़ें रिलेट करोगे तो क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अगर यहाँ पे वो बोलता एक भी लॉक डोर नहीं है और लॉक आपके आ रहे हैं की के अंदर, ठीक है, और फिर वो बोलता एक भी की आपकी डोर नहीं होगी, अगर वो बोलता एक भी की डोर नहीं हो सकती तो ये चीज़ होती गलत। क्यों? क्योंकि पहले हमने क्या सीखा, बस ये हिस्सा नहीं जाएगा, इस वाले हिस्से को पूरी फ्रीडम है, ये बिल्कुल यहाँ पे भी जा सकता था, ठीक है। ये हम एक्स्ट्रा कर रहे हैं, ये बिल्कुल इसका क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे समझ पाए तो क्या होगा, only two and three follows किस में दिख रहा है, सी में दिख रहा है, C is the right answer. Clear? चलो अगला टाइप हमारा third type, all A are B. अब ऑल की जगह वो आपको क्या क्या दे सकता है बताओ, ऑल की जगह वो दे सकता है एवरी, हर एक आपका ए बी है, ठीक है, या फिर बोल देगा ईच, ईच मतलब हर एक, अगेन ईच, एवरी, हंड्रेड परसेंट, इनकी जगह पे वो आपको ऑल की जगह पे कोई भी इसके अलावा वर्ड यूज़ कर सकता है, मतलब एक ही होगा, सारे ए आपके बी हैं, ठीक है। अब इसे बनाओगे कैसे, अगर सिर्फ आपको नॉर्मली ये स्टेटमेंट दिया है और बोला सारे ए बी हैं तो कैसे बनाओगे, ये ए है और सारे ही ए किसके अंदर आएंगे, बी के अंदर आएंगे।
जो चीज़ें आपकी कंक्लूजन या फिर निष्कर्ष जो कि हंड्रेड परसेंट सही होंगे, वो क्या होंगे बताओ। आपको ये चीज़ दे रखी है ऑल ए आर बी, उसने बोला सम ए आर बी, कुछ ए बी है, बिल्कुल जब हमने पहले ही क्या सीखा था, जब सारे ए बी हैं तो कुछ तो होंगे ही, हंड्रेड परसेंट भी सम होता है। सबसे पहला केस था हमारा सम का, और ये बात आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी। कौन से हैं वो, यही तो पार्ट है आपका ए का जो कि आपका बी है। क्लियर। अगले पे आए सम बी आर ए, बिल्कुल बी के अंदर सारे ए आ रहे हैं, तो ये वाला पार्ट जो आपका, अगर हम इस डायग्राम के थ्रू जाएं, हमें पता है बी का वो कौन सा पार्ट है जो कि ए नहीं है, वो ये है, पर कुछ पार्ट तो है ना, तो सम बी आर ए, बिल्कुल ये बात हो गई आपकी सही, ठीक है। इसके बाद अगर वो आपको दे दे, क्या दे दे, इसके बाद अगर आपको दे ऑल ए आर बी, तो ये तो आपका स्टेटमेंट ही है, कथन ही आपको दे रखा है निष्कर्ष में, तो वो बात तो सही है ही, वो तो भैया उसने खुद बताया ना एग्जामिनर ने, है आपने बोल दिया तो होगा ही, ठीक है, आप बोल रहे हैं तो होगा ही मालिक, ये बात भी हो गई बिल्कुल सही। तो ये तीनों हंड्रेड परसेंट ट्रू चीज़ें होती हैं, ये वाले आपके तीनों क्या हैं, निष्कर्ष हैं, कंक्लूजन्स हैं, ठीक है। अब हम आए अगर पॉसिबिलिटी पे, संभावना पे, तो बताओ क्या हो सकता है। अब यहाँ पे एक जो संभावना आपकी बनती है, यहीं पे अगर वो बोल दे कि संभावना है कि सारे बी आपके ए हैं, ठीक है, हमें इतना तो पता था कि सारे ए हमारे बी के अंदर आ रहे हैं, पर अगर हम आए अपनी पॉसिबिलिटी के थ्रू तो बताओ अगर दोनों एकदम बराबर हैं, ए बराबर है आपका बी के, तो भी तो सारे आपके बी ए के अंदर आ सकते हैं ना। तो ऑल बी आर ए, या फिर आप बोल लो A is equal to B, दोनों अगर बराबर होंगे तो डेफिनेटली ये कंडीशन भी आपकी सेटिस्फाई होगी। ए अंदर ही आ गया बी के, जब वो साथ में ही है, दोनों एकदम बराबर है, तो संभावना बिल्कुल है। पर अगर वो आपको ये कंक्लूजन में बोल दे सारे बी हैं ए के अंदर, तो बिल्कुल गलत होगा। अरे भैया ये पार्ट है तो जो नहीं है, समझ पाए? क्लियर है? संभावना यहाँ से क्लियर हो रही है, पॉसिबिलिटीज़ क्लियर करते जाओ, चीज़ें आपकी टिप्स पे आती जाएंगी, ठीक है। और क्या करना है बताओ, पॉज करके सारे ही छः टाइप्स के डायग्राम आपके रफ शीट पे या फिर आपके नोट्स वाली शीट पे होने चाहिए। चलो अगला type, sorry not next type, अगला सवाल उस टाइप पे क्या बोल रखा है उसने आपको, सारे ही एग्जाम्स में पूछे गए अगेन क्वेश्चंस हैं आपके, तो कुछ भी इरेलीवेंट हम यहाँ नहीं कर रहे, ठीक है। चलो क्या देख पा रहे हो आप यहाँ पे, क्या बोला उसने आपको स्टेटमेंट में, all paper are pulp, P और पी दिखाई दे गया तो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना, हम लिख लेंगे इस चीज़ को, ठीक है। उसने बोला सारे ही पेपर पल्प के अंदर आएंगे, ये हो गया आपका paper, all paper are pulp, ठीक है। नेक्स्ट उसने क्या बोला है, ऑल पल्प आर ब्रांचेस, सारे ही पल्प किसके अंदर आएंगे, ब्रांचेस के अंदर आएंगे, बी लिख सकते हैं। फिर उसने बोला है ऑल ब्रांचेज आर ट्रीज, सारे ही ब्रांच किसके अंदर आ रहे हैं, ट्रीज के अंदर आ रहे हैं, तो टी लिख सकते हैं। आप थोड़ा छोटा बनाओगे एग्जाम में, ये आपको क्लियरली दिखे इसलिए मैंने थोड़ा बना, बड़ा बनाया है, पेपर में ऐसा बड़ा बड़ा सा मत बनाना, ठीक है। अब उसने आपको निष्कर्ष क्या दे रखा है, कंक्लूजन क्या दे रखा है, सम ट्रीज आर पेपर, कुछ जो ट्री है ना वो पेपर है। अब सारे ही पेपर ही जब आपके ट्री के अंदर आ रहे हैं तो क्या है, कुछ तो आएंगे ही। ये बात हम बहुत अच्छे से सीख चुके हैं, बिल्कुल आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, some trees are paper, all pulp are paper. अब वो बोल रहा है सारे ही पल्प पेपर हैं। अब ये अगर वो बोलता all pulp are paper is a possibility, संभावना है, तो आप बिल्कुल उसे सही करते, क्योंकि अगर पल्प और पेपर बराबर हो जाए तो ये संभावना बिल्कुल सही है, पर हमें उसने बोला नहीं है ना, तो भैया हम तो गलत करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि सारे पेपर के अंदर आ रहे हैं पल्प, पल्प के अंदर पेपर तो आ नहीं रहे, हो गई ये बात गलत। नेक्स्ट पे आए नो पल्प इज पेपर। अब उसने बोला एक भी पल्प पेपर नहीं है। अरे भैया ये थोड़ा ना बोला है, कुछ तो है, हमें इतना बिल्कुल दिख रहा है कि सारे पेपर पल्प के अंदर आ रहे हैं, तो कुछ तो है, ये बात हो गई बिल्कुल गलत। अब क्या देख पा रहे हो, ओनली वन फॉलोज, गलती से भी यहाँ पे वन एंड थ्री फॉलोज, ईदर वाला केस यहाँ पे नहीं लगेगा। ईदर कहाँ लगता है ये हम सीखने वाले हैं, पर हमें पता है ना तो सेकंड सही है ना थर्ड सही है, सिर्फ फर्स्ट सही है। किस में दिख रहा है, ए में दिख रहा है, A is the right answer. बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। देखो नेक्स्ट टाइप आपका फोर्थ टाइप, बहुत ध्यान से सुनो, देखोगे इस चीज़ को, पूरा पूरा ध्यान आपका यहाँ होना चाहिए, बिल्कुल भी अटकना भटकना नहीं है, ठीक है। देखो ओनली अ फ्यू, बहुत कंफ्यूज करने वाला टाइप, ठीक है, और बहुत ही प्यारा सा टाइप, इजी सा टाइप, बट हल्का सा ये खेल जाता है कभी कभी। तो देखो क्या है, ओनली अ फ्यू का मतलब क्या है, only a few A are B, ठीक है, मतलब कुछ ए हमारे बी है। वापस ओनली क्या बोला था, फ्यू मतलब कुछ, ओनली अ फ्यू मतलब ये होता है कि कुछ ए ऐसे ज़रूर हैं जो कि आपके बी नहीं होंगे। मतलब उसने क्या बोला, only a few A are B, सिर्फ कुछ ही ए हमारे बी हैं, वो कुछ कितने हैं ये हमें नहीं पता, पर कुछ ए ऐसे ज़रूर हैं जो कि आपके बी नहीं होंगे। ये मतलब होता है ओनली अ फ्यू का। अब चाहे वो एक परसेंट ही क्यों ना हो, चाहे वो point zero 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 one percent जो हमने सम देखा था, फ्यू देखा था ना, जस्ट उसका हल्का सा आप उल्टा बोल सकते हो। इसका मतलब क्या होता है, फ्यू मतलब था सम, कुछ, और ओनली अ फ्यू मतलब होता है सिर्फ कुछ ही ए हमारे बी हैं, मतलब कुछ ऐसे ए ज़रूर हैं जो कि हमारे बी नहीं होंगे।
बहुत बार मैं चीज़ों को रिपीट कर देती हूँ ताकि चीज़ें आपके दिमाग में, जो बोलते हैं ना एक बार बोरिंग लगने लगे आपको चीज़ें, तो वो मेरी सक्सेस है। क्यों? क्योंकि चीज़ें बोरिंग आपको लगने लग गई, मतलब अब आपको हो गया अरे ये आ गया समझ में, बस अब आगे बढ़ो, ठीक है। तो ये समझ में अगर आपको आ गया, बस यही एक अचीवमेंट है। फिर हम आगे बढ़ रहे हैं ताकि आप एग्जाम में उस चीज़ को और फास्ट कर पाओ, ठीक है। तो ओनली अ फ्यू का मतलब है कुछ ही ए हमारे बी हैं, मतलब कुछ ए का ऐसा पार्ट ज़रूर है जो कि बी नहीं है। कैसे बनाते हैं इस चीज़ को, देखो एग्जाम में, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। इसका मतलब क्या है, ताकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, आप हमेशा ए पे एक डैश लगा दोगे। अब ये डैश का मतलब क्या है, ये अपने आप को बहुत अच्छे से समझा लो। इसकी जगह आप कुछ भी लगाना चाहो, आपको बस याद रखनी है ये चीज़ें, ठीक है। मैं पर्टिकुलरली आपको बोलूँगी एक डैश लगाना बहुत ईजी है। इसका मतलब इससे सिर्फ आप याद इतना रखोगे कि सारे ए कभी भी बी में नहीं जाएंगे, या फिर ए का ऐसा पार्ट ज़रूर है, चाहे वो एक प्रतिशत ही क्यों ना हो, चाहे वो बहुत छोटा पार्ट क्यों ही ना हो, वो आपका बी में नहीं जाएगा। तो इससे आपको बस इतना पता करना है कि ए कभी भी पूरा बी में नहीं जाएगा, ठीक है। ओनली अ फ्यू का मतलब होता है सिर्फ कुछ ही ए आपके बी हैं, सारे ए आपके बी के अंदर नहीं जा सकते, ठीक है। तो इसे ऐसे बनाओगे, फिर उसने अगर यहाँ पे जो डेफिनेटली चीज़ आपकी सही होगी, सम ए आर बी, कुछ ए आपके बी है, डेफिनेटली है, सिर्फ कुछ नहीं है ना, कुछ तो है, वो तो उसने खुद बता दिया, कुछ नहीं है ये भी हमें पता है, तो ये वाला पार्ट हो गया जो सम ए आर बी हो गया, ठीक है। Second some B R A, बिल्कुल जब कुछ ए बी है तो कुछ बी भी ए होंगी, तभी तो वो उनमें कुछ कॉमन आया है। तो ये दोनों कंक्लूजन निष्कर्ष आपके बिल्कुल सही हो गए। अब संभावना क्या बनती है बताओ, उसने आपको क्या बोला, उसने बोला कि सिर्फ कुछ ही ए आपके बी हैं। किस पे लगाई कंडीशन, ए पे लगाई कि सारे ए कभी भी बी के अंदर नहीं जाएंगे। पर मुझे एक बात बताओ, ये चीज़ तो हो सकती है आपकी। अब हम आते हैं अपनी संभावना की तरफ, पॉसिबिलिटी की तरफ। तो बताओ क्या इसमें ये चीज़ नहीं हो सकती, अगर ये है आपका ए और यहाँ पे आ गया आपका बी, अगर सारा ए, यहाँ पे आपको पता है सारे ए कभी बी के अंदर नहीं जाएंगे, पर सारे बी तो आ सकते हैं। उसने बोला कुछ ए आपके बी नहीं है, तो ये वाला पार्ट हो गया ए का जो बी नहीं है। तो यहाँ पे संभावना ये ज़रूर बन जाती है कि सारे बी आपके ए के अंदर आ सकते हैं। क्लियर है ये बात? तो ये यहाँ पे आपकी पॉसिबिलिटी बनती है, संभावना बनती है। ये वाला पार्ट होगा आपका ए का जो कि बी नहीं होगा। और पर यहीं पे अगर वो एग्जैक्ट इसका उल्टा बोल देता, all A can be B, संभावना है कि सारे ए बी हो सकते हैं। तो ये डैश ही हमने इसलिए लगाया है कि हमें पता है कुछ ए ऐसे ज़रूर हैं जो कि बी नहीं होंगे। क्लियर है ये वाला टाइप आपको? एकदम क्लियर है। बढ़े अगले टाइप पे, बढ़े हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बताओ तो इतना सा मतलब है क्यों है, बहुत अच्छे से समझ लिया इस चीज़ को। चलो बहुत अच्छे से अगर आपने समझ लिया है, ये क्वेश्चन अगेन एक बहुत प्यारा सा आपका एमटीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, सही सही बना दो इसको, ठीक है। क्या दिया है उसने आपको? अब यहाँ पे जब दो ओनली अ फ्यू आपको एक साथ दिखते हैं ना, तो हमेशा ये याद रखना किसका रिलेशन किसके साथ बताया है। क्या मतलब है इसका, चलो समझेंगे इसे। उसने बोला है only a few adults are plumber. अब इसका मतलब क्या है, ये है आपका एडल्ट, ये है आपका प्लम्बर। उसने बोला only a few adult are plumber, यहाँ पे डैश लगा लो कि कुछ ही एडल्ट आपके प्लम्बर हैं, मतलब कुछ सारे एडल्ट कभी भी प्लम्बर के अंदर नहीं जाएंगे, पर हमें पता है अगर संभावना बन जाए सारे प्लम्बर बिल्कुल एडल्ट के अंदर आ सकते, साथ साथ में रिवीजन हो रहा है, ठीक है। ये हो गई आपकी बात। फिर उसने बोला only a few plumbers are taxi drivers. वापस बताओ क्या करोगे, ऐसे लगाओगे डैश डैश। हमें पता है कुछ ही प्लम्बर टैक्सी ड्राइवर हैं, पर इसकी सिचुएशन इसके साथ है और इसकी इसके साथ, ये नहीं भूलोगे। अब ऐसा नहीं कि यहाँ पे बोल दिया तो इसका मतलब ये नहीं है only a few plumbers are A, A का मतलब क्या है आपका एडल्ट्स, या फिर ये जो ओनली अ फ्यू की कंडीशन है ए की पी के साथ है और पी की टी के साथ है। गलती से भी डैश लगा के कंफ्यूज नहीं कर लेना खुद को, ठीक है। इसलिए हमेशा एक एरो डाल दो। अच्छा ये बात इसके साथ हुई है कि सारे ए आपके कभी भी टी के अंदर नहीं जा सकते, पर ये नहीं है कि वो टी से आप कनेक्ट करने लगो, ठीक है। ऐसे आगे एक और बना दें और फिर आप बोलो कि नहीं ये भी किसी के अंदर नहीं जा सकता, ऐसे नहीं करना, ठीक है। जिसकी जिसके साथ बात हुई है, जिसकी जिसके साथ बात चल रही है, वहाँ पे ये रिलेशन बनाएं, अननेसेसरी रिलेशन आप ना बनाएं, ठीक है। उसने आपको कंक्लूजन या फिर निष्कर्ष में क्या दे दिया बताओ। पहला निष्कर्ष उसने आपको दिया है some adult are taxi drivers, कुछ जो एडल्ट है ना, अब उसने बोला ये जो कुछ जो एडल्ट्स हैं ना ये टैक्सी ड्राइवर्स हैं। भैया बोला है क्या उसने? बोला तुमने? नहीं बोला ना, हो गई ये बात बिल्कुल गलत, हमें नहीं पता क्या रिश्ता है इनमें क्या नहीं, हम नहीं बताएंगे, गलत हो गई वो चीज़, ठीक है। सेकंड उसने बोला all plumbers can never be, can मतलब क्या हुआ, संभावना, हो ही नहीं सकता बोल रहा है वो। क्या बोल रहा है, all plumbers can never be taxi drivers, सारे प्लम्बर्स कभी भी टैक्सी ड्राइवर्स नहीं हो सकते। बिल्कुल आपने प्लम्बर और टैक्सी ड्राइवर की कंडीशन बनाई थी, ठीक है, एरो से क्लियर हो गया आपको, आपने आपको डैश से क्लियर हो गया सारे प्लम्बर कभी भी टैक्सी ड्राइवर नहीं हो सकते, तो ये बात बिल्कुल सही हो गई। पर मुझे एक बात बताओ, अगर वो आपको बोलता all taxi drivers can never be plumbers तो क्या करते? अगर वो डायरेक्ट बोल देता, बोलता कि संभावना ही नहीं है सारे टैक्सी ड्राइवर्स प्लम्बर के अंदर आ जाएं, तो डैश टैक्सी ड्राइवर पर लगा है क्या? नहीं लगा। सारे टैक्सी ड्राइवर्स बिल्कुल प्लम्बर के अंदर जा सकते हैं। बहुत कंफ्यूज होते हैं इसमें स्टूडेंट्स, I hope ये कंफ्यूजन आपका यहाँ से क्लियर हो गया होगा। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है तो अगले टाइप पे बढ़ेंगे, अदरवाइज बैक करो, वापस देखो, उसके बाद ही आगे बढ़ो। सिर्फ मात्र छः टाइप हैं, अच्छे से क्लियर करके तभी आगे बढ़ो, ठीक है।
नेक्स्ट टाइप, अब उसने क्या बोल दिया, एक और प्यारा सा type, only A R B. तो इसका मतलब क्या है बताओ, सबसे पहले क्या बनाओगे, ए बनाओगे, बी बनाओगे। उसने आपसे बोला है सिर्फ ए ही बी है, केवल ए ही बी है, मतलब कोई और चीज़ बी नहीं हो सकती, सिर्फ ए ही हमारा बी हो सकता है। तो आप किस पे डैश लगाओगे, या तो डबल डैश लगा लो कि ओनली की बात हो रही है तो डबल डैश लगा दो बी पे। क्या मतलब है इसका, सिर्फ ए ही बी है, सिर्फ ए ही बी के पास आ सकता है। इससे पता चल गया डबल डैश से, या फिर कोई और जो भी सिंबल आप बनाना चाहो जिससे आपको याद हो जाए, ठीक है। इसके ऊपर कुछ भी बना लो, दिल बना लो, स्टार बना लो, सर्कल बना लो, ट्रायंगल बना लो, ठीक है। पर याद रखना कि बी के पास कोई और नहीं आना चाहिए, ठीक है, बी के पास कोई और नहीं आना चाहिए, ये एक ही कंडीशन है। एकदम कौन बन जाओ, एकदम कबीर सिंह वाली सिचुएशन हो गया, प्रीति के पास कोई नहीं जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बी है बिल्कुल आपकी प्रीति, ए है आपका कबीर सिंह, पर भैया ए के ऊपर कोई कंडीशन नहीं है, ये बात याद रख लेना। उसने क्या बोला आपको, ओनली ए आर बी, इसका मतलब क्या होता है कि ए को छोड़ के, ए के पास तो यहाँ पे कोई भी आ सकता है, यहाँ पे सी आ जाए, यहाँ पे डी आ जाए, यहाँ पे ई आ जाए, कोई भी चीज़ आ जाए, पर बी के पास कोई नहीं जाना चाहिए, सिर्फ इतना बोला है उसने, ठीक है। मतलब इसका मतलब क्या हो गया, ए के साथ कोई कंडीशन नहीं है, सिर्फ बी के साथ कंडीशन है कि सिर्फ ए ही बी होगा, कोई और चीज़ बी नहीं हो सकती, ये मतलब होता है ओनली ए आर बी का। क्लियर? देखें आप आए कंक्लूजन की तरफ, तो देखो क्या देख पा रहे हो आप कंक्लूजन में, निष्कर्ष में, सम ए आर बी हंड्रेड परसेंट सही चीज़, बिल्कुल जब उसने बोला कि कोई और चीज़ नहीं आएगी, बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है, कुछ ए हमारे भी है, सेम उसका उल्टा भी सही होगा, कुछ भी आपके ए होंगे, जब उनमें कॉमन है चीज़ें तो कुछ तो होंगे ही। क्लियर ये बात। संभावना क्या बन जाती है, संभावना यहाँ पे ये बन जाती है, अब हम आ जाते हैं अपने पॉसिबिलिटी की तरफ, ठीक है। अब देखो क्या बोला था उसने, ओनली ए आर बी, अगर ये आपका ए है, ठीक है, आपको पता है ये आपका बी है, सिर्फ ए ही आपका बी हो सकता है, आपको पता है बी के पास कोई और नहीं आना चाहिए, तो ये चीज़ भी तो सही हो गई। सारे बी ए के अंदर आ सकते हैं या नहीं, बिल्कुल आ सकते हैं। डाउट है क्या कोई? क्लियर है ये बात? बिल्कुल बिल्कुल ये बात क्लियर है कि संभावना है सारे बी आपके ए हो सकते हैं, ठीक है। ये बात होगी आपकी संभावना की। पर क्या याद रखोगे, अगर जैसे हमने ऊपर बात की थी ना कि सी डी ई, तो अगर आपका जो, अगर वो बोल दे आपको इफ, इफ अगर वो बोल दे आपको कि सारे C, all C R A, अगर ये चीज़ उसने आपको दे दी, ठीक है, तो आपको अगर पता है सारे सी ए के अंदर आएंगे तो सी ऐसे ही बनाओगे, आपको पता है वो बी के पास बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। अगर उसने बोल दिया सम।
डी आर ई, कुछ डी आपके ई हैं तो sorry some D R A, कुछ डी आपके ए हैं तो वो ऐसे ही जाएंगे, कोई भी बी के पास नहीं जाएगा। वो सी डी आपका सी के पास ज़रूर जा सकता है, जिसके साथ रिश्ता नहीं बताया उसने कि भाई इसके पास नहीं जाना, बस वही नहीं जाएगा। क्लियर है ये बात, एकदम क्लियर है। तो ये आपकी बिल्कुल संभावना बन जाती है। ये हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर लिया, वैसे तो एग्जाम्पल्स इवन क्वेश्चंस के थ्रू आपकी चीज़ें क्लियर होने ही वाली हैं, बट स्टिल ये चीज़ अब आई थिंक आपकी क्लियर होगी। आएंगे इसके सवाल की तरफ। ये आपका एमटीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। क्या करेंगे फटाफट से देखते हैं। क्या बोला उसने आपसे, ओनली रिवर्स आर सीज, सिर्फ रिवर्स ही आपके क्या हैं, सिर्फ रिवर्स ही आपके सी हैं, कोई और चीज़ आपकी सी नहीं होगी। डबल डैश लगा लिया। अगली चीज़ उसने बोली फ्यू, ओनली अ फ्यू नहीं है, फ्यू है। यहाँ से क्लियर करोगे, फ्यू मतलब सम होता है, ठीक है। फ्यू लेक्स आर रिवर, कुछ जो लेक हैं वो आपके रिवर हैं, कितने हैं हमें नहीं पता, सारे भी हो सकते हैं कुछ भी हो सकते हैं, पर हम कुछ ही बनाएंगे। फ्यू ओशन आर लेक, कुछ ओशन हमारे लेक हैं, ये ओशन रिवर के अंदर जा भी सकते हैं नहीं भी जा सकते, पर तुमने बताया नहीं, हम बनाएंगे। यहाँ से देखो ये आपके अभी भी हो सकता है। देखो मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ वैसे तो चीज़ें आपकी यहाँ पे 90% क्लियर होती जा रही होंगी, साथ में इतने यहाँ पे आपको जितना डिटेल में चीज़ें समझाई गई हैं, कुछ अगर स्टिल आपका डाउट रह जाता है वापस इस सेशन को देख लो। फिर भी अगर जो बोलते हैं एक दो चीज़ें अटक जाती हैं तो अगले सेशन से क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि सारे ही क्वेश्चंस हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अब देखो उसने क्या बोला आपसे निष्कर्ष में, some seas being lake is a possibility. सबसे पहली चीज़ दोनों जगह संभावना दिख रही है। संभावना मतलब अब वो आपको बोल देता है कि भैया सिर्फ हमें गलत मत साबित करो, हो सकता है क्या ये कहीं पे भी, तो बोल दो हो सकता है, ठीक है। तो हम बोलते हैं ठीक है ठीक है, अब हम अच्छे से चेक करके बताएंगे हो सकता है क्या। तो उसने बोला some seas being lake is a possibility, कुछ जो सी है ना वो आपके लेक हो सकते हैं। अरे भैया रिवर नहीं दिखा क्या आपको? रिवर ने सीधा सीधा बोल दिया है कि नहीं हो सकते। सी के पास रिवर छोड़ के कोई नहीं जाएगा, सी के साथ लेक दिख गया, हो गई वो चीज़ आपकी cancel. Next, some rivers being ocean is a possibility, कुछ जो रिवर हैं वो ओशन हो सकते हैं, बिल्कुल रिवर पे कोई भी आपका रेस्ट्रिक्शन नहीं लगा, रिवर पे कोई भी आपकी बंदिशें नहीं हैं, तो वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ओनली टू फॉलोज किस में दिखाई दे रहा है बताओ आपको? दिखाई दे रहा है ए में, A is the right answer. आएंगे अपने आखिरी टाइप पे, most important type, again most confusing type. इसके बाद आपका कंफ्यूजन ख़त्म हो जाएगा। चलो यहाँ पे जो चीज़ें हैं ये आपकी सिर्फ संभावनाओं पे बेस्ड है, ठीक है। उसने बोला some A are not B, कुछ जो ए हैं आपके वो बी नहीं है। अब इस चीज़ को कैसे बनाओगे ये चीज़ पहले समझो। देखो अगर ये आपका ए है और ये आपका अंतर समझते जाओगे, जो बाकी सारे टाइप्स है उनसे साथ में कंपेयर भी करते जाओगे, ये आपका बी है। तो उसने बोला ए का ऐसा इस एक कोई हिस्सा ज़रूर है जो कि आपका बी नहीं होगा। अगर आप इसे बनाते कुछ इस तरीके से और आप बोलते ए का कुछ ऐसा हिस्सा ज़रूर होगा जो कि बी नहीं होगा, तो ये ओनली अ फ्यू था। ये अंतर है ओनली अ फ्यू और some A are not B में। क्लियर हुआ? इसका मतलब क्या होता है आप समझो, ये दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग हैं आपकी, और इनका मतलब ये होता है कि पहले केस में वो क्या बोल रहा है आपसे, इस केस में बोल रहा है some A are not B, A का कुछ ऐसा हिस्सा ज़रूर है जो कि बी नहीं होगा, पर ए का कुछ ऐसा हिस्सा है क्या जो बी है? नहीं, ये भी नहीं बोला। उसने बोला अगर ऐसी चीज़ होती है ना, ए और बी में कोई रिश्ता बनता है तो ए का कुछ ऐसा हिस्सा ज़रूर होगा जो कि बी नहीं होगा। कंफर्म अगर वो आपको बोल दे some A are not B ऊपर दिया है और बोल दे सम बी आर ए, गलत हो जाएगा वो। सम ए आर बी गलत हो जाएगा वो। उसने नहीं बोला कुछ है, वो निष्कर्ष नहीं होगा, वो संभावना है। समझ गए? क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है ये बात। ये अंतर होता है ओनली अ फ्यू और some A are not B में। इसकी जगह वो आपको क्या यूज़ कर सकता है, मैनी, फ्यू, मोस्ट ऑफ, ठीक है, many A are not B, few A are not B, most of, more, a little, at least, at most, much A are not B. इनकी जगह वो ये सब चीज़ें आपकी यूज़ कर सकता है। आएँगे अपनी संभावना पे। अब क्या क्या संभावना बनती है? संभावना आपकी ये बनती है, यहाँ से हम डायरेक्टली अब पॉसिबिलिटी पे आ रहे हैं, तो देखो यहाँ से बनाना स्टार्ट करें। ये हो गई आपकी फर्स्ट पॉसिबिलिटी, ये है आपकी सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और ये हो गई आपकी सिक्स्थ। अगर हम क्या करें, सारे ही पी आपके चले जाएं ए के अंदर, जा सकते हैं या नहीं, संभावना है या नहीं, बिल्कुल है। ये है वो हिस्सा जो कि नहीं है, some A are not B, ये हो गई आपकी फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई, ठीक है, ये वाला हिस्सा है जो कि बी नहीं है, संभावना वाली चीज़। अगर हम सेकंड देखें तो क्या होगा बताओ, some A are B, again बताओ, या तो इसे कैसे बना लो, सम कैसे बनाते हो, ये ए, ये हो गया आपका बी, तो कौन सा वाला पार्ट हो गया आपका सम ए आर बी, कुछ ए आपके बी है पर ये ए का वो हिस्सा है जो कि बी नहीं है, ठीक है, सेम इसी का जस्ट ऊपर है, उल्टा है, क्या देख पा रहे हो, वापस सम बी आर ए, कुछ बी आपके ए हैं पर कुछ ए ऐसे ज़रूर हैं जो कि बी नहीं है, ये भी एक संभावना है, क्यों है समझ पाए, हमें देखना है some A are not B, कुछ ए हमारे बी नहीं होंगे। कितनी कंडीशन हमने चेक कर ली, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ में अगर वो बोल दे, यही तो था नो ए आर बी, ये पॉसिबिलिटी है, समझ पाए? इसीलिए अगर वो कंक्लूजन में डायरेक्ट आपको देता सम ए आर बी तो गलत करोगे उसे, ठीक है। तो यहाँ पे अगेन फोर्थ टाइप आपका क्या बनता है, फोर्थ टाइप अगर वो आपको देता क्या एक भी ए आपका बी नहीं है, तो बिल्कुल ए का पूरा ही हिस्सा आपका बी नहीं है, तो कुछ ऐसा हिस्सा तो है ही, सॉरी कुछ ऐसा हिस्सा तो है ही आपका जो कि बी नहीं होगा, ठीक है। तो नो ए आर बी बिल्कुल सेटिस्फाई होगी ये चीज़। सेम उसका उल्टा हो गया, ये फोर्थ एंड फिफ्थ हो गया आपका, इसी का उल्टा तो है, बी को यहाँ लिख दो, ए को यहाँ लिख दो, ये संभावना भी आपकी सही हो जाएगी। Some B are not A, कुछ बी आपके ए नहीं है। अगेन कौन सा टाइप है बताओ, कौन सा टाइप है बताओ फोर्थ में। अगेन ये अगर आपका, सॉरी ये सिक्स टाइप है आपका, ठीक है, अगर ये है ए, ये है बी, वापस या तो आप बोलो इसे कैसे बनाओगे, हम सेम तरीके से अगर बनाएंगे इसे, अगर उसने आपको क्या दे रखा है, उसने बोला है some B are not A, ये बी है, बी का कुछ ऐसा हिस्सा ज़रूर है जो कि ए नहीं है, तो वापस ये चीज़ आपकी सेटिस्फाई होगी कि ए का भी ऐसा हिस्सा ज़रूर होगा जो कि बी नहीं होगा। क्लियर? तो ये आपकी संभावना होगी कि ये चीज़ें आपकी पॉसिबल है। ये वाला टाइप, इसके साथ आपके जितने टाइप्स हैं वो यहाँ पे ख़त्म हो रहे हैं। आएंगे सवाल की तरफ। देखो क्या दिया है उसने आपको, नो प्लेट आर मग। अब यहाँ पे क्या है, जो नॉट वाली चीज़ है वो आपको कंक्लूजन या फिर निष्कर्ष में दिख रही है, ठीक है। तो पहले उसने एक स्टेटमेंट में क्या दे रखा है आपको, नो प्लेट आर मग, एक भी प्लेट आपका मग नहीं है। सम मग आर टेबल, कुछ जो मग हैं वो आपके टेबल हैं। वापस आपको पता है टेबल का ये वाला पार्ट है वो कहीं भी जा सकता है, ये चीज़ हमने सीखी है, इसलिए साथ में हम वो चीज़ को भी यहाँ पे डिस्कस कर ले रहे हैं। आगे उसने आपको कंक्लूजन निष्कर्ष में क्या दिया है, all plate being table is a possibility. उसने बोला है सारे ही प्लेट आपके टेबल हो सकते हैं, तो बताओ हो सकते हैं या नहीं। उसने आपसे क्या बोला है, उसने आपसे बोला कि कोई भी प्लेट आपका एम मतलब मग नहीं है, पर क्या सारे प्लेट आपके एम टी के अंदर जा सकते हैं, संभावना बोल रहा है ना, तो बताओ ये एम है, ये आपका टी है, उसने बोला एक भी एम और टी में कुछ कॉमन, एम और पी में कुछ कॉमन नहीं होना चाहिए, यहाँ पे नहीं आना चाहिए, पर पी यहाँ तो जा सकता है, तो संभावना बिल्कुल है। संभावना ऐसे चेक करनी है, आपने ये चीज़ बहुत अच्छे से समझी है कि पॉसिबिलिटी की बात होती है तो हम उसे बिल्कुल सही करना चाहेंगे। देखते ही कैसे क्लिक होगी ये चीज़, सिर्फ ये देख के आपको कैसे क्लिक होगा। अच्छा ठीक है, उसने बोला सारे प्लेट टेबल के अंदर जा सकते हैं क्या, तो बताओ आपके दिमाग में क्या आएगा। पेपर में आपको सिर्फ इतना देखना है, इस पूरे प्लेट को मैं यहाँ पे ले जा सकती हूँ, बिल्कुल ले जा सकती हूँ, क्योंकि मुझे बस यहाँ पे नहीं लेके आना, ये एम वाले पार्ट में नहीं आना चाहिए। और हमेशा सोचना है कि ये वाला जो टी है वो काफ़ी बड़ा है, हमें परसेंट नहीं पता, तो आप बिल्कुल सारे प्लेट को टेबल के अंदर ले जा सकते हो। Is this clear? Possibility बिल्कुल है, इसलिए ये चीज़ आपकी सही हो गई, बिल्कुल ही सही है। All plate being table is a possibility, some table are not mug. अब वो बोल रहा है कुछ जो टेबल है ना वो मग नहीं है। अब मुझे एक बात बताओ, क्या ऐसा कहीं पे भी दिया गया है? क्या आपके सारे टेबल मग के अंदर नहीं जा सकते? बिल्कुल जा सकते। मग और टेबल बराबर भी हो सकता है, या फिर हमें नहीं पता, उसने बोला कुछ है, कुछ मतलब ऑल तो होता ही है, सारे टेबल को बिल्कुल मग के अंदर ले जा सकते हो। उसने बोला है क्या ओनली अ फ्यू वाला केस लगा है क्या? बिल्कुल नहीं लगा, हो गई ये बात गलत। क्लियर है? ओनली वन फॉलोज कहाँ दिखाई दे रहा है? सी में दिखाई दे रहा है, C is the right answer. अब देखो लास्ट चीज़ जो आपको यहाँ पे समझनी है वो क्या है, ईदर और वाला केस लगता है आपका। ईदर और मतलब क्या होता है, या तो ये या तो फिर ये। क्या मतलब है इसका? आप बोलेंगे मैम ये क्या मजाक कर रहे हो आप, ये वे, ठीक है। तो देखो क्या होता है, अगर मैं आपसे बोल दूं, मैंने आपको बोल दिया, अगर मैंने बोल दिया आपको सम ए आर बी, ठीक है, ये मैंने आपको फर्स्ट चीज़ बोली। सेकंड मैंने आपको ये स्टेटमेंट है, कथन है, ठीक है, मतलब ये सत्य है। फिर मैंने बोल दिया आपको सम बी आर सी, कुछ बी आपके सी हैं, तो बताओ कैसे बनाओगे आप इस चीज़ को, कैसे बनाओगे आप? बनाओगे अच्छा ये कुछ ए हमारे बी हैं और जो कुछ बी हैं वो हमारे सी हैं, ऐसे ही तो बनाओगे, ठीक है, बिल्कुल एकदम सही है आप, शाबाश, बहुत कुछ आपने सीख लिया यहाँ से, I am very proud of you. ये आपको दे रखा है स्टेटमेंट में, क्लियर। अगर मैं आपसे बताओ बोल दूं, ये नहीं बोलना कि अब ये हिंदी में नहीं है, ठीक है, ऐसे नहीं करोगे, मैं आपको क्लियरली यहाँ पे सारी चीज़ें हिंदी में बता रही हूँ। अगर मैं आपको कंक्लूजन में, निष्कर्ष में आपसे पूछ लूँ, पहली चीज़ मैंने आपसे पूछी सम ए आर सी, और सेकंड में मैंने आपसे पूछा नो ए आर सी, तो बताओ आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा, आप पहले सबसे पहले फर्स्ट को देखोगे, आपने देखा अच्छा कुछ ए बी है, कुछ बी आपके सी है, पहले मैंने बोला कुछ ए आपके सी है, आप बोलोगे बिल्कुल नहीं, कैसे हो जाएंगे भाई, बिल्कुल नहीं है, कोई रिश्ता ही नहीं है इनमें, हम नहीं बनाएंगे जब तक हमें नहीं बताया गया। अच्छा ठीक है, फिर मैंने बोला एक भी ए सी नहीं है, तो आप फटाफट से बोलोगे क्यों, इसको मैंने इसको बनाने का एक और तरीका ये भी तो था, इसको मैंने ऐसे बना दिया, अगर ये ए है मेरा, ये बी है मेरा और यहाँ पे है मेरा सी, तो बिल्कुल कुछ ए सी हो सकता है, मना तो नहीं किया आपने, तो नहीं बोला ना स्टेटमेंट में कि एक भी ए हमारा सी नहीं है, तो ये चीज़ माइंड में रहती है। आप डायरेक्टली बोलोगे नहीं ये बात बिल्कुल गलत है, कुछ ए आपके सी हो सकते हैं। अब बताओ दोनों ही चीज़ें गलत हुई, पर मतलब क्या था? पहले मैंने बोला कुछ ए सी हैं, आपने बोला नहीं। मैंने बोला एक भी ए सी नहीं है, आपने बोला नहीं, हो सकते हैं। तो अब बताओ या तो कोई चीज़ होगी या तो नहीं होगी, या तो सम ए कुछ ए सी होंगे या तो कुछ ए आपके सी नहीं होंगे, या तो एक भी ए आपका सी नहीं है या फिर कुछ होंगे, इन दोनों में से एक चीज़ तो होनी ही है ना। तो इसमें लगता है आपका ईदर और। ईदर और मतलब क्या होता है कि या तो पहला कथन सही है या फिर दूसरा सही है, इन दोनों में से एक चीज़ आपकी सही है। क्लियर है? यहाँ पे लगता है ईदर और। कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में वो कई बार क्या करता है, सम और ऑल दे देगा, यहाँ पे कॉम्बिनेशन बता बदल देगा, ठीक है। सम और ऑल कभी सही नहीं होता। अगर मैं बोलूँ कुछ ए सी है, गलत है, या तो कुछ ए सी है या तो कुछ ए सी होंगे या फिर सारे ए सी होंगे, नहीं, दोनों चीज़ें वहाँ पे गलत होती हैं, ठीक है। तो सम और नो के केस में इधर और लगता है, या तो पहला कथन सही है या दूसरा। क्यों? आप बहुत अच्छे से समझ चुके हो। बताओगे इस क्वेश्चन का answer. No mobile is electrical appliance. उसने बोला स्टेटमेंट में एक भी मोबाइल इलेक्ट्रिकल अप्लायंस नहीं है, ठीक है। All electrical appliances are expensive, ये हो गया अब आपका इलेक्ट्रिकल। और उसने बोला ये जो सारे ही इलेक्ट्रिकल अप्लायंस हैं ना, ये क्या है, ये एक्सपेंसिव हैं, महंगे हैं, एक्सपेंसिव के अंदर आ गए। अब उसने आपको क्या बोला निष्कर्ष में, कंक्लूजन में, नो एक्सपेंसिव इज मोबाइल. उसने बोला एक भी एक्सपेंसिव आपका मोबाइल नहीं है। मुझे एक बात बताओ, एक भी एक्सपेंसिव मोबाइल नहीं है, हमारी कंडीशन सिर्फ लगी इलेक्ट्रिकल के ऊपर, यही तो सीखा था। हमें पता है कि एक भी जो इलेक्ट्रिकल है ना, ये हमारा इसके अंदर नहीं जाना चाहिए, पर ये वाला जो पार्ट है ये तो भैया एकदम ही क्या है, आज़ाद है ना, ये कहीं भी घूमे फिरे, ठीक ही है ना ये चीज़ पीछे। तो उसने बोला no expensive is a mobile, एक भी एक्सपेंसिव मोबाइल नहीं होगा, बिल्कुल गलत है भैया, ये एक्सपेंसिव बाकी पार्ट कहीं भी जा सकता है। फिर उसने बोला सम एक्सपेंसिव आर मोबाइल, कुछ जो एक्सपेंसिव है ना वो मोबाइल होंगे। वापस बताओ, नहीं, हमने यहाँ पे देखा हम उनका रिलेशन बना ही नहीं सकते, आपने ऊपर तो बताया ही नहीं है। अब बताओ या तो एक भी एक्सपेंसिव मोबाइल नहीं होगा या फिर कुछ एक्सपेंसिव मोबाइल होंगे, दोनों में से एक ही चीज़ होगी। कौन सा केस लगेगा? ईदर और लगेगा। किस में दिख रहा है? बी में दिख रहा है। B is the right answer. और यही था आपका लास्ट टाइप। देखो अब यहाँ पे जितने भी टाइप थे एकदम डिटेल में हमने यहाँ पे सीख रखे हैं। कंफ्यूजन है वापस वही बोलूँगी, वापस से एक बार बैक कर लो, खुद लो पेपर पेन लेके उसे ड्रॉ करो, खुद उन चीज़ों को आप समझेंगे with the help of this video. और अगर एक बार आप सच में ये चीज़ समझ गए तो अब आपको कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।